Hello everyone, welcome to Tashu academy. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करते हैं करंट अफेयर 2020 का, जिसका GK क्विज 6 है। GK 6 क्विज में आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होता है और उसका आंसर हम लोग अगले पार्ट में डिस्कस करते हैं। ये GK क्विज का प्रश्न जो है लगभग सभी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये आपकी परीक्षा के दृष्टिगत रखते हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। कल के GK प्रश्न में आपसे पूछा गया था वल्लभी विश्वविद्यालय किस राज्य में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आपके UPPSC में भी पूछा गया है, UPPSC एग्जाम में भी पूछा गया है, काफ़ी वनडे एग्जाम में भी पूछा गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो वल्लभी विश्वविद्यालय गुजरात राज्य में है। ऑप्शन सी सही है, गुजरात में वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है। आज के GK का प्रश्न है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। भारतीय नियोजन के इतिहास में रोजगार विहीन वृद्धि दशक कहलाने योग्य है। बेसिकली कहने का मतलब है जो रोजगार विहीन वृद्धि दशक है वो किस सन से किस सन तक था, तो इसका आंसर आप लोग आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वित्तीय समावेशन सलाह समिति के तत्वाधान में किस संस्था के द्वारा वित्तीय समावेशन के लिए राष्ट्रीय कार्यनीति 2019 से 2024 रिपोर्ट जारी की गई है? बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो सलाहकार समिति है वो कौन सी सलाहकार समिति है, किसके पर्यवेक्षण में संस्था है जिसके द्वारा वित्तीय समावेशन के लिए राष्ट्रीय कार्यनीति रिपोर्ट जारी की गई है, तो ये है आरबीआई। आरबीआई के ही आरबीआई वह संस्था है जिसके द्वारा वित्तीय समावेशन के लिए कार्य किया जाता है और ये कार्य नीति जो है एक 2019 से 2024 के बीच में ही के लिए जारी की गई है। एक्चुअली इनका पर्पस क्या है? पर्पज इनका छह स्तंभों पे काम करेगा। एक इनका सिक्स पिलर है, सिक्स पिलर पे काम करेगा। तो वो सिक्स पिलर कौन कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। पहला पिलर है कि वित्तीय सेवाओं के लिए सार्वभौमिक पहुँच होनी चाहिए, जितने भी वित्तीय सेवाएं हैं उनके लिए इनकी पहुँच होनी चाहिए। दूसरी है बुनियादी वित्तीय सेवाएं प्रदान करना, जो एसेंशियल यानी बुनियादी हैं उनको सेवाओं को प्रदान करना भी है। तीसरा है आजीविका और कौशल विकास तक पहुंच होना चाहिए। चौथा है विपरीत साक्षरता और वित्तीय साक्षरता और शिक्षा होनी चाहिए। और पांचवा है ग्राहक संरक्षण और शिकायत निवारण। और छठा है प्रभावी समन्वय। तो ये छह बेसिक पिलर हैं इनके राष्ट्रीय कार्य नीति के, जो वित्तीय समावेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे और इन्हीं पे इनका उद्देश्य है, इन्हीं पे ये कार्यनीति जारी करेंगे। एक बात यहाँ याद रखने के लिए और है कि आरबीआई ने ही 2017 में गठित वाई एम देवस्थली, इसे ज़रूर नोट कर लें, वाई एम देवस्थली समिति गठित की थी। और इस समिति को इसलिए बनाया था क्योंकि सार्वजनिक क्रेडिट रजिस्ट्री जो है, सार्वजनिक क्रेडिट रजिस्ट्री तैयार करने की सिफारिश वाई एम डी यानी वाई एम देवस्थली समिति के द्वारा किया गया था 2017 में। भारत सरकार के और किस राज्य सरकार ने लगभग 50 वर्ष से चले आ रहे बोडो समुदाय के मुद्दे हेतु समझौता किया है? बोडो समुदाय काफ़ी बार क्वेश्चन ये स्टैटिक भी पूछा गया है कि बोडो समुदाय जो है किस राज्य से संबंधित है, तो ये है जो है आपके असम राज्य से। और बोडो की बहुत बड़ी संख्या में जो, जो है समुदाय है ये असम राज्य में रहते हैं। तो अब इस पे समझौता हुआ है क्योंकि 50 वर्षों से इसमें काफ़ी आंदोलन हुए हैं, काफ़ी इसके लिए लड़ाइयाँ लड़ी गई हैं कि वो लोग चूँकि एक्चुअली में बोडो समुदाय जो है वो अलग राज्य की मांग कर रहा है। तो जो बेसिकली समझौता हुआ है वो भारत सरकार और असम राज्य के बीच में हुआ है। असम में एसटी यानी जो शेड्यूल्ड ट्राइब है, बोडो समुदाय सबसे बड़ा समुदाय है तथा यह अलग राज्य की मांग कर रहा था, लेकिन अब समझौता होने के बाद यह अलग राज्य की मांग नहीं करेगा। 1972 में 1972 में अलग राज्य बोडोलैंड मांग को लेकर कई आंदोलन हुए थे। तो 1972 में काफ़ी हुए हैं और इनका जो संघर्ष है, इनका जो आंदोलन है, इनकी जो लड़ाई है अलग राज्य की, वो 50 वर्ष पूरे हो गए। तो भारत सरकार ने अब इनके अलग राज्य मांग के लिए जो है समझौता कर लिया है, लेकिन अलग नहीं, मतलब समझौता हो गया है कि हाँ ठीक है, जैसा है वैसे ही चलेगा। तो बेसिकली ये है कि बोडो टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट यानी पहले इसका नाम B B T A D Bodo territorial area district था, अब इसका नाम बदलकर बी टी आर कर दिया जाएगा, बोडो टेरिटोरियल रीजन। पहला नाम था बी टी ए डी यानी बोडो टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट, अब इसका नाम हो जाएगा बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन, ये हो जाएगा। और ये जो इनका आंदोलन था, जो इनकी लड़ाई थी अलग राज्य की, वो अब ख़त्म हो गई, समाप्त हो गई है। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 में गूगल और एडिको, एनएसईडी गूगल और एडिको द्वारा एडिको समूह द्वारा जारी किए गए रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा देश है? वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में पहला देश एक्चुअली जो Google Adecco N E D N E S sorry I N S E D ने जो जारी किया है उसमें पहले स्थान पे कौन सा देश है? तो पहले स्थान पे है स्विट्ज़रलैंड। और जो ये वैश्विक प्रतिभा स्पर्धा सूचकांक है उसकी जो थीम रखी गई थी कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में वैश्विक प्रतिभा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में वैश्विक वैश्विक प्रतिभा, इस सूचकांक में टोटल 132 कंट्री को शामिल किया गया था। इनकी रैंकिंग भी दी गई है, जिसमें इंडिया यानी भारत का स्थान 72 है। 2020 के सूचकांक में भारत का स्थान बहत्तर है यानी 72 है, और 72 रैंक मिलने से भारत इस सूचकांक में निम्न मध्यम आय समूह में रखा गया है। भारत को निम्न मध्यम आय समूह में रखा गया है। और अगर हम बात करते हैं कि पहले स्थान पे है तो स्विट्ज़रलैंड, भारत का स्थान है 72, और 132 स्थान पे कौन है, सबसे लास्ट पे कौन है, यमन। यमन सबसे लास्ट में इस रैंकिंग में उसका स्थान है। बात करते हैं 2019 की, तो 2019 में जो भारत का स्थान था वो था 80। इस रैंकिंग में यानी वैश्विक प्रतिभा स्पर्धा सूचकांक में 2019 में भारत का स्थान था 80, क्योंकि उस समय 125 देशों की रैंकिंग जारी की गई थी, तो 125 में भारत का स्थान था 80। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि वैश्विक प्रतिभा स्पर्धा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान 72 है, तो इससे पहले यानी 2019 में जो रैंकिंग जारी की गई तो उसमें भारत का स्थान क्या था, तो उसमें 80 था, क्योंकि उसमें 125 देशों की सूची जारी की गई थी और इस बार 132 देशों को इंक्लूड किया गया था, तो उसमें रैंकिंग है भारत की 72। निम्नलिखित में से किस देश की एजेंसी ने habitable exoplanet imaging mission HabEx अगले चार मिशनों में से एक मिशन है, यानी टोटल चार मिशन इनके हैं हैबिटल एक्सोप्लैनेट इमेजिंग मिशन में। उन चार मिशनों, वो चार मिशन में से कौन है, तो ये सब सारे मिशन नासा के हैं। किसके हैं? नासा के हैं। और इनका उद्देश्य क्या है? पृथ्वी जैसे आवास योग्य बाह्य ग्रहों की खोज करना जो सूर्य जैसे तारों की परिक्रमा करते हैं, ये इनका पर्पज है। किस राज्य सरकार के द्वारा तीन राजधानी हेतु विधेयक 2020 पारित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राज्य है जिसने अपनी तीन राजधानी करने के लिए जो है विधेयक पारित कर दिया है, तो वो राजधानी है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में होंगी अब तीन राजधानी। पहली राजधानी होगी अमरावती, अमरावती, दूसरी होगी विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम और तीसरी होगी कुरनूल। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानी अमरावती, विशाखापट्टनम, कुरनूल। इसमें देखने योग्य ये है कि कहाँ पे इनका क्या होगा। तो अमरावती में इनकी विधायी राजधानी होगी, जहाँ पे सरकार का कार्यालय होगा, विधायी राजधानी होगी आपकी अमरावती में। विशाखापट्टनम में आपको सचिवालय होगा, जहाँ पे कार्यकारी काम होगा, सचिवालय मेनली विशाखापट्टनम में होगा। और कुरनूल इनकी जो होगी न्यायिक राजधानी होगी, न्यायिक राजधानी कुरनूल होगी। और सरकार का जो कार्यालय होगा अमरावती होगा, और जो सचिवालय होगा वो होगा विशाखापट्टनम में।
और आंध्र प्रदेश के जो सीएम हैं वह हैं Y S Jagan Mohan Reddy, Y S Jagan Mohan Reddy. Bharat के किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो वो हैं इरफान पठान। इरफान पठान ने जो है सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है और ये बाएं हाथ के तेज़ गेंदबाज हैं इरफान पठान। और यहाँ पे एक चीज़ जानने योग्य ये है कि लियो कार्टर, नाम याद रखिएगा, लियो कार्टर ने जो है एक ओवर में यानी छः गेंद पे छः छक्के मारकर अपना रिकॉर्ड बनाया है, यानी एक इतिहास रच दिया है। एक ओवर में छः छक्के यानी छः बॉल पे छः छक्के मार के पूरा इतिहास रच दिया है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।